नमस्ते, आज हम देखेंगे बेक पेन के लिए आसन, आज कल एजेड लोकों के साथ साथ यंग स्टर को भी बेक पेन की प्रोब्लेम होती है, जिसके कई कारण हो सकते हैं, जैसे लाइफ स्टाइल में चैंजिस होना, स्ट्रेस होना, मोटा पा होना, कोई बिमारी होना, या फ कई आसन हैं, जिसमें बेक को अच्छा स्ट्रेच मिलता है, और बेक पेन में रिलिफ होता है, जिसमें से आज हम पाँच आसन देखेंगे, तो चलिए, सुरू करते हैं, सबसे पहला आसन है केटेन काउपोस, जिसमें वजरासन से टेबल पोस में आ जाना है, हाथों को सॉल्डर के एकदम नीचे रखना है, और नीज को हीप के एकदम नीचे रखना है, और पेरों के बीच में थोड़ा सा गेप रखना है, अब इनहेल करते हुए, सिर को उपर ले जाए, और पीट को नीचे की तरफ, जितना हो सके उतना स्ट्रेच करने की कोशिस करें, थोड़ी देर इस पोजिशन में रुके, और फिर एक्सेल करते हुए, सिर को नीचे और पीट को उपर ले जाए, फिर से बेक को अच्छा स्ट्रेच करें, और थोड़ी देर इस पोजिशन में रुके, इन्हेल इन एक्जेल पे फोकस करें, बोडी को अच्छा स्ट्रेच करें और इस तरह से तीन से चार बार रिपीट करें दुसरा आसन है कोब्रा पोस, जिसके लिए जमीन पर पेट के बन लेट जाए, दोनों हाथों को छाती के पांस में रख दे, और टो को बाहार की साइड रखे अब इन्हेल करते हुए नाभी तक की बोडी को उपर उठाए, भजन हाथों पे रखना है और थोड़ी देर इस पोजिशन में बने रहना है एक्जेल करके नीचे आ जाए और फिर चार से पांस बार रिपीट करें इसके दो-तीन वेरियेशन भी है इसमें से कोई भी हम कर सकते हैं जैसे कि हाथों को सोल्डर के बराबर रखकर फिर बोडी को उपर कर सकते हैं या फिर दोनों हाथों को आगे उपर नीचे रखकर फिर बोडी को उपर उठाए तो आप अलग-अलग करके देख सकते हैं कि आपकी बोडी के लिए कौन सा सूटेबल है फिर आप वो रिपीट कर सकते हैं अब हम करेंगे चैल पोस इसके लिए पहले वजरासन में बैठना है एक आसन हो जाने के बाद आप थोड़ा सा रेस्पी कर सकते हैं डीप इनहेल एंगजेल कर सकते हैं अपर बोडी को स्ट्रेट रखे और इनहेल करें अब एकजेल करते हुए दीरे दीरे नीचे जाए हेड को जमीन पर लगा दे और दोनों हाथों को पीछे रखे थोड़ी देर इस पोजिशन में रहना है और आप चाहे तो आप ससांकासन भी कर सकते हैं इसके लिए हाथों को आगे रखना होता है और गालुकार के were open अगर आप चाहे तो दोनों पेरों को थोड़ा सा खोल कर होल्ड कर सकते हैं अब हम करेंगे अर्धमत्सियंद्रासंद जिसके लिए दोनों पेरों को आगे रखके बैट जाए अगर थोड़ा सा रेस्ट करना है तो रेस्ट कर लीजिए बोडी को स्ट्रेट रखे और फिर दोनों लेक को बैंड करके लेफ लेक को राइट हिप के नीच रख और अब राइट लेक को लेफ लेक की नीच के पीछे की साइट रखना है अब राइट हैंड को पीछे रख दे बोडी को स्ट्रेट रखे दूसरे हाद से लेक को पकड़ लीजिए और फिर पीछे की दरफ देखना है स्वास लेते रहे और इस position को hold करे हाथों को आप अलग-अलग position में रख सकते हैं जैसे कि इस तरह से आगे भी रख सकते हैं इसे भी थोड़ा आगे रख सकते हैं या फिर इस तरह से उपर की side भी रख सकते हैं हमें अपनी flexibility के according करना है जो भी हमे suitable है वो हम कर सकते हैं अब बहार निकलने के लिए सबसे पहले head को आगे करें फिर दोनों हाथ को ले ले और फिर leg को सीधा करते हैं अब सेम इसी तरह से दूसरी side repeat करेंगे इस आसन को आप ज्यादा देर तक hold करके रख सकते हैं तो फिर इसको दूसरी बार करने की ज़रूरत नहीं है या फिर अगर आप चाहें तो आप इसे 2-3 बार repeat करकर भी कर सकते हैं जिससे body बहुत ज्यादा twist नहीं हो पा रही है वो जितना हो सके उतना twist करके hold करें फिर से normal position में आ जाएए और अब हम करेंगे मर्कटासना इसके लिए जमिन पर पीट के बल लेट जाए फिर से थोड़ा सा rest करना चाहे तो कर ले दोनों पेरों को पास में रखना है और दोनों हाथों को कंधों के बराबर सामने रख देना है अब दोनों पेरों को bend करके जितना हो सके उतना नस्दिक लेकर आए अब दोनों पेरों को एक साथ लेफ साइड लेकर जाए और करदन को राइट साइड लेकर आए बोड़ी को पूरा रिलेक्स कर दे थोड़ी देर होल्ड करने के बाद अब ओपोजीट साइड करना है लेक को रैट साइड लेकर आना है और कर्दन को लेप्ट साइड लेकर जाना है इससे बेक में बहुत ही अच्छा स्ट्रेच मिलता है इसलिए बेक पेन के लिए बहुत ही अच्छा आसन है इसे 3-4 वार रिपीट करें मरकट आसन की तीन वेरियेशन है जिसमें से हम दूसरा देखते हैं अभी इसके लिए दोनों लेक को थोड़ा सा दूर रखना है और अब सेम इसी तरह से लेक को लेफ साइड और गर्दन को राइट साइड लेकर आना है नी को जितना हो सके उतना जमीन को टेच करने की पोसिस करे और पोसिशन को होल्ड करके रखे फिर दूसरी साइड करेंगे अब लेग राइट साइड आएगे और गर्दन लेप साइड जितना आप से हो पाए उतना करें बाबा राम देव भी कहते हैं पर्फेक्शन जरूरी नहीं है एक्शन जरूरी है इसलिए आप जैसे जैसे पोश्चर करते जाएंगे वैसे वैसे बहतर होता जाएगा इसको भी तीन से चार बार रिपीट करें अब देखते हैं मर्कटासन का तीसरा वेरियसन जिसके लिए दोनों लेग को सीधा कर दें अब राइट लेग को उपर उठाना है और लेफ साइड लेकर जाना है अब हाद से पेर को पकड़ ले अगर नहीं पकड़ा जा रहा है तो ऐसे ही पेर को साइड में रख सकते है थोड़ी देर इस पोशिशन में रहे और फिर लेग को वापिस उपर ले ले अब सेम ऐसा दूसरी साइड करेंगे अब लेफ लेक को उपर लेना है और राइट साइड लेकर आना है हाद से पकड़ सकते हैं तो पकड़ ले और अगर नहीं पकड़ सकते हैं तो ऐसे ही रख दे इसको भी तिन से चार बार रिपीट करें आसन के रेपिटेशन आप दिरे दिरे बढ़ा सकते हैं हो सके तो रोज करें या फिर एक दिन को चोड़ करें या फिर हपते में तीन बात तो जरूर करें अब लास्त में थोड़ी देर सवासन में आराम करें अगर किसी को स्ट्रिप डिस्क की प्रॉब्लम है या फिर बेक में इंजुरी है तो वो डॉक्टर की सला के अनुसारी आसन करें धन्यवाद